नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं ऐसे फल या फ्रूट के बारे में जो अगर आप डाइबिटीक हैं यानि कि आपको अगर डाइबिटीज है तो आप इनका सेवन डाइबिटीज में भी कर सकते हैं तो चलिए जान लेते हैं दोस्तों पेले नमबर पर आता है अनानास इसमें एंटी बेक्टीरियल तत्व होते हैं जो शरीर की सूजन को कम करने में कारगर होते हैं यह शरीर को पूरी तरह से लाप हो चाता है दोस्तों दूसरे नमबर पर आता है अनार यह फल भी बड़े हुए बलड शुगर लेव से खा सकते हैं लेकिन अगर आपको किड्नी की बीमारी भी है तो इसे खाने से पहले आपको डोक्टर की सलाले नहीं है दोस्तों अगली चीज आती है आडू इस फल में भी जी आई बहुत कम होता है और डाइबटीज के मरीजों के लिए आडू बहुत फाइदेमन मना जात है दोस्तों अगली चीज आती है आवला इस फल में वीटामिन सी और फाइबर होता है जो शुगर के मरीज के लिए अच्छा माना जाता है अगली चीज आती है अंगूर अंगूर का सेवन मदूमे की एक मुख्य वज़े मेटा बोलीजन सिंड्रोम के खत्रे से आपको बच जाता है अंगूर शरीर में ग्लूकोस के लेवल को भी कंट्रोल करता है अगली चीज आती है अंजीर इसमें मुझूद फाइबर मदूमे के रोगी के शरीर में इंसुलिन के काम को बढ़ावा देते हैं अगली चीज आती है कट हल यह अफल इंसुलिन के लेवल को कम करता ह क्योंकि इसमें विटामिन A, C, थियामिन, नियासिन, रिबाफलेविन, केलशियम, पोटेशियम, आईरन, मेगनेशियम और कई सरी तरीके मिनरल्स पाए जाते हैं अगली चीज आती है काला जामून दोस्तों मदुमे के रोगियों के लिए ये बहुती लापकारी होता है इसके बीजों को पीस कर खाने से मदुमे कंट्रोल में रहता है अगली चीज आती है कीवी कई रीसर्च के बाद यह बाह सामने आई है कीवी खाने से बलड शुगर लेवल कम होने लगता है अगली चीज आती है खरबुजा इसमें ग्लाइसेमिक इंडेक्स जादा होने की बाउजूर भी फाइबर की मातरा बेद अच्छी होती है इसलिए यदि इसे सही मातरा में खाये जाए तो यह बहतर होगा अगली चीज आती है चेरी इसमें GI मुल्ये 20 होता है जोकी बहुत कम माना जाता है यह शुगर के मरीज के लिए भहुती स्वास्त वर्दत मानी जाती है अगली चीज आती है नाशपती दोस्तो इसमें खुब सारा फाइबर और विटामिन होता है जो मदुमे के रोगियों के लिए काफी फाइदे मत होता है अगली चीज आता है पपिता दोस्तो इसमें विटामिन और कई तरह के मिर्डरल्स पाए जाते हैं अगला चीज आती है संत्रा यदि फल प्रती दिन खाने से विटामी C की मात्रा बढ़ेगी तो मदू में सही होगा अगली चीज आती है सेब सेब में एंटियोक्सिडेंट होते हैं जो कोलेश्टोय लेवल को कम करते हैं और Immunity Power को बढ़ाते हैं तो दोस्तों ये थे वो सारे फल जिनको अगर आपको Diabetes के मरीज हैं तो आप निश्चीत होगे इन फलो को खा सकते हैं तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो और जानकारी उम्मिद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूले और अगर आप लोग नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रू दपाएं वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद